Hello everyone, welcome back to my channel and this is Soni. तो आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं Bleach से रिलेटेड, Bleach kaise किया जाता है और क्यों किया जाता है, Bleach के फ़ायदे और नुकसान के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ मैं Bleach का रिव्यू भी देने वाली हूँ, जो कि ये Bleach मैंने लिया है Ozone ब्रांड का go glow bleach और मैंने इसे नायका से परचेस किया है। ये थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ इसकी एम आर पी है। इसमें I think छोटा वाला पैक भी आता है, आप यूज़ कर सकते हैं, ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसे पार्लर यूज़ के लिए लिया है। और मैं अपने फेस पे मोस्टली जो फेम का गोल्ड Bleach होता है वो यूज़ करती हूँ और एक चारकोल Bleach है वैदिक लाइन का, वो यूज़ करती हूँ। ये दो Bleach मेरे फेस पे अच्छे से सूट कर ले जाता है, लेकिन बाकी इसके अलावा मैंने जो ब्लीचेस यूज़ किए हैं, ऑक्सी लाइफ का यूज़ किया है, सेरिल्स का यूज़ किया है और डायमंड से बहुत सारे बहुत सारे ब्रांड के मैंने यूज़ किए, लेकिन मुझे उतना खास रिजल्ट नहीं आया। तो मैंने ये जो Bleach लिया है इसका रिव्यू मैं देने वाली हूँ। जिनकी स्किन डस्की है और oily skin है उनके ऊपर ये Bleach सूट करेगा कि नहीं करेगा, हम आज के इस वीडियो में इसका रिव्यू देखेंगे और स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को समझाऊंगी कि Bleach kaise किया जाता है। इसमें ना कोई रॉकेट साइंस नहीं है Bleach करने के लिए, आप इजीली घर पे Bleach कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी, क्योंकि मेरा भी एक सलोन है और मैं अपने सलोन पे कैसे Bleach करती हूँ अपने क्लाइंट के ऊपर, वही सेम प्रोसेस मैं आप लोगों को बताऊंगी। आपको पार्लर जाने की जरूरत नहीं है, आप इजीली घर पे भी कर सकते हैं। इवन अगर आप ब्राइडल हैं, अगर आप करना चाहते हैं Bleach, तो वो 2000 फुल बॉडी का, full body bleach का 2000 चार्ज करते हैं। आप नॉर्मली ऐसे बॉक्सेस आते हैं पार्लर यूज के लिए, बड़े डब्बे आते हैं, वो 300-400 रुपीस में मिल जाते हैं। तो आप इजीली उसे, जैसे मैं अपने फेस पे लगा के बताऊंगी, आप अपने बॉडी पे किसी की हेल्प लेके कर सकते हैं। आपका 300-400 रुपये में काम हो जाएगा अगर आप बजट आपका बहुत ज़्यादा कम है तो, ठीक है। तो अब हम देखेंगे इसका, इसके अंदर है क्या क्या। तो देखिए अभी इसके अंदर हमें दिखाई दे रहा है सबसे पहले एक, हाँ, एक ये संदल का फेस पैक है, ये हमें फ्री मिला है, ठीक है। जो दूसरा क्रीम है ये है हमारा bleachingcream और दूसरा जो तीसरा क्रीम जो है ये हमारा एक्टिवेटर है, ये पाउडर फॉर्म में है। इसमें हमें दो, दो डब्बे मिले हुए हैं और एक हमें छोटी सी कटोरी मिली हुई है जो कि Bleach को मिक्स करने के लिए मिला हुआ है।
तो अब हम Bleach को मिक्स करेंगे, तो आप लोग इस प्रोसेस को एकदम ध्यान से देखिएगा क्योंकि यही मेन प्रोसेस होता है हमारा स्टेप वन। तो सबसे पहले आपको ये जो क्रीम है इसे अपने फेस और नेक के अकॉर्डिंग निकाल लेना है और उसके बाद जो हमारा जो डिब्बी में देखिए छोटे-छोटे जो डिब्बी दो दिए हैं एक्टिवेटर का, ये पाउडर फॉर्म होता है, यानी कि ये जो क्रीम फॉर्म है और जो पाउडर है उसे दोनों को मिक्स करना है। अब इसका रेशियो देख लीजिए, आप अपने फेस और नेक के अकॉर्डिंग निकाल लेंगे और इसमें जो पाउडर वाला क्रीम है उसे आपको तीन चुटकी मिक्स करना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं मिक्स करना है और चुटकी एकदम छोटी-छोटी होनी चाहिए, ओके।
अगर आप अपने बॉडी पे यूज़ कर रहे हैं इसे, बैक पे, हैंड पे, लेग पे, तो ये जो एक्टिवेटर है पाउडर वाला, इसे आप थोड़ा सा ज़्यादा मिक्स करेंगे, ओके। मतलब जैसे मैंने तीन चुटकी मिक्स किया है, अगर आप अपने हाथों पे लगा रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप थोड़ा सा ज़्यादा मिक्स करिएगा, तो ये आपका रेशियो हो जाएगा, ओके। और उसके बाद हमें इसे अच्छे से फेंट लेना है और फेंटने के लिए हमें एक डेढ़ मिनट तक टाइम देना है। ये अच्छे से जब फूक जाएगा, थोड़ा सा मिक्स हो जाएगा, तब जाके हमें अपने फेस पे लगाना है।
तो आपको पहले अपने फेस को क्लीन करना है। अब मेरे पास है क्लींजिंग मिल्क, ठीक। तो मैं मैं अभी क्लींजिंग मिल्क से अपने फेस को क्लीन करूंगी। क्लीन
अगर आपके पास क्लिनजिंग मिल्क नहीं है तो आप नॉर्मली कोई फेस वॉश यूज़ कर लें अपने फेस पे और उसके बाद टॉवल ड्राई करके bleach cream लगाएं। याद रहे डायरेक्टली अपने फेस पे bleach नहीं लगाना है, अपने फेस को अच्छे से क्लीन करना है। और क्लिनजिंग मिल्क बेसिकली क्या करता है, देखिए पार्लर में हमेशा क्लिनजिंग मिल्क का इस्तेमाल किया जाता है। ये क्या करता है, हमारे पोर्स के अंदर जो गंदगी मैल वगैरह बैठी हुई होती है ये अच्छे से डीप क्लीन कर देता है और नेक्स्ट स्टेप के लिए हमारे स्किन को रेडी रखता है, ठीक है। तो अगर हम bleach cream को लगाने से पहले अगर हमारी स्किन एकदम क्लियर रहेगी, डीप क्लीन रहेगी, तो bleach cream डायरेक्टली हमारे फेस में लगेगी, स्किन पे लगेगी और वो अपना हंड्रेड परसेंट काम करेगी, ठीक है। इस वजह से जो bleach हम पार्लर में करवा के आते हैं ना, बहुत अच्छा ग्लो करता है और घर पे थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाता है। तो ये पॉइंट नंबर एक होता है। और हमारा मिक्स मैच का रेशियो भी सही होना चाहिए, टाइमिंग भी सही होनी चाहिए। तो देखिए जितने भी मैंने स्टेप्स दिखाए हैं आपको, ऐसे ही आपको क्लिनजिंग मिल्क से मसाज करना है एक डेढ़ मिनट तक, उसके बाद हमें वाइप अप कर देना है। और याद रहे bleach cream लगाने से पहले आपने जो भी ज्वेलरी पहनी है उसे रिमूव कर ले, नहीं तो मेटल या फिर जो गोल्ड होते हैं उस पर bleach लगने से क्या होता है, हमारे फेस पे वो रिएक्शन कर देगा।
ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। जो हमारे हेयर ग्रोथ ऐसे होती है ना, हमें उल्टे दिशा में लगाना है।
Bleach क्यों करते हैं, bleach से क्या होता है हमारे फेस पे? तो देखिए bleach ना हमारे हेयर जो होते हैं, जिनके फेस पे बहुत ज़्यादा हेयर होते हैं, उसकी वजह से हमारा फेस ब्लैक दिखता है, क्योंकि ब्लैक हेयर होंगे हमारे फेस पे तो हमारे स्किन का कलर थोड़ा सा डार्क हो जाता है। तो ये bleach cream हमारे हेयर्स को गोल्डन हमारे स्किन के कलर टोन में लाती है और साथ ही साथ जो dark spots होते हैं उसे हाइड कर देती है, डलनेस जो होती है फेस की उसे हाइड कर देती है और साथ ही साथ जो हमारा फेस एकदम थका थका सा लगता है ये उसे फ्रेश कर देता है bleach, और अच्छा सा ग्लो प्रोवाइड करता है हमारे स्किन पे और एकदम शाइन करती है bleach, ठीक है। तो इसीलिए हम bleach करते हैं। और अगर ज़्यादा ओवर bleach हो जाती है, टाइमिंग आप 20-25 मिनट तक रख देते हैं या फिर हेयर ब्लोंड होने के बावजूद भी आपने bleach cream रखा हुआ है, तो इससे आपके स्किन जो है ड्राई हो जाएगी, पीएच लेवल थोड़ा गड़बड़ा सकता है और उससे आपकी स्किन जो है वो ब्लैक दिखने लगेगी। तो फेस पे लग चुका है, अब इतना सा बच गया है क्रीम, तो अब इसे मैं अपने हाथों में भी लगा लेती हूँ, मुझे क्रीम को वेस्ट नहीं करना है।
इसे लगाने के टाइम पे थोड़ा सा फेस पे बर्निंग सेंसेशन होगा, आपकी आंखों में भी लगेगा, तो इससे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये नॉर्मल है। अगर बहुत ज़्यादा होगा तो आप इसे रिमूव कर दे तुरंत।
तो देखते हैं कैसा इसका रिजल्ट आता है। और हाँ, जब याद रहे कि जब भी आप Bleach लगाते हैं तो इसमें मेंशन किया हुआ है पंद्रह मिनट तक रखना है, लेकिन आपको पंद्रह मिनट तक नहीं रखना है, आपके स्किन टाइप के हिसाब से ही रखना है, स्किन के अकॉर्डिंग रखना है। अगर आपकी स्किन सावली है, डस्की है या फिर थोड़े से dark skin tone के है तो आप उसे 10 मिनट से ज़्यादा अपने फेस पे बिल्कुल भी ना रखें। अगर आप फेयर स्किन टोन के हैं तो आप 15 से 17 मिनट तक रख सकते हैं, 17 मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी ना रखें अपने फेस में, नहीं तो आपके स्किन का जो पीएच लेवल होता है वो गड़बड़ा सकता है, ओवर Bleach हो सकती है, स्किन ब्लैक पड़ सकती है, जो हेयर होगे वो ब्लॉन्ड की जगह वाइट हो जाएंगे और वो बहुत वियर्ड दिखाई देंगे। तो आपको ध्यान देने की बात है कि जो सांवले स्किन टोन के हैं वो 10 से 12 मिनट तक रखे, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना रखे। जो फेयर स्किन टोन वाले हैं वो 15 से 17 मिनट तक रखे, ठीक। सात से आठ मिनट के बाद हमें स्किन के यहाँ से Bleach को रिमूव करके देखना है कि हेयर गोल्डन हुए हैं कि नहीं, ठीक, हमारे स्किन टोन के हुए हैं कि नहीं। अगर हो गए हैं तो आप उसे तुरंत रिमूव कर दे, चाहे वो सात मिनट के बाद हो जाए, चाहे पाँच मिनट के बाद हो जाए, चाहे दस मिनट के बाद हो जाए, ठीक। तो आपको ये चीज को फॉलो करना है, यही हमारा एक जो है सही प्रोसेस है Bleach करने का। तो हम अब सात मिनट के बाद चेक करते हैं। तो अब ये आठ मिनट हो चुका है, अब हम इसे रिमूव करके देखेंगे कि हमारा Bleach हुआ है या नहीं। तो मैं यहाँ से Bleach थोड़ा सा रिमूव करूँगी और मैं देखूंगी कि ये हेयर जो है ब्लॉन्ड हुए हैं या नहीं। थोड़ा थोड़ा रह गए हैं तो थोड़ा सा मैं लगा देती हूँ। तो अब पूरे दस मिनट हो चुके हैं, अब मैं इसे रिमूव करूंगी और जो ये स्पैचुला है मैं इसी से रिमूव करने वाली हूँ।
bleachcream रिमूव करने का सबसे सही तरीका यही है, आप डायरेक्टली अपने फेस को वॉश ना करें, नहीं तो इससे क्या होगा, आपके आंखों में Bleach जा सकती है और आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको ऐसे रिमूव करना है। उसके बाद आप फेस वॉश करें या फिर स्पॉन्ज की हेल्प से क्लीन कर दें एक्सेस Bleach को। और उसके बाद आपको कोई भी लाइट वेट मॉइस्चराइज़र लगा के रखना है, हमेशा हाइड्रेट रखना है अपने स्किन को, क्योंकि Bleach करने के बाद हमारी स्किन जो है वो ड्राई पड़ जाती है। और अगले ट्वेंटी फोर आवर्स तक आपको अपने फेस पे कुछ भी नहीं लगाना है, आपको फेस वॉश नहीं यूज़ करना है, सोप नहीं यूज़ करना है, कोई भी क्रीम यूज़ नहीं करना है, इसे एज it is छोड़ देना है मॉइस्चराइज़र लगा के। तो अब देखिए मैंने अपने हाथों का भी Bleach निकाल लिया है। अब मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को रिज़ल्ट, आप लोग देख सकते हैं रिज़ल्ट कैसा आया है।
तो देखिए यहाँ पे मुझे अच्छा रिजल्ट तो आया है। हाथ की स्किन यहाँ पे ब्लैक, यहाँ पे वाइट दिख रही है, यहाँ पे ब्लैक दिख रही है। तो मुझे तो रिजल्ट बहुत अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे देखिए मेरे जो Dark spots है वो पूरा हंड्रेड परसेंट तो नहीं रिमूव हुआ है,
लेकिन फेस पे बहुत अच्छा ग्लो आया है, फेस बहुत ज़्यादा शाइन कर रहा है।
जो हमने Bleach कर लिया है। अब इसके बाद कोई भी आप लाइट वेट मॉइस्चराइजर लगा दें, क्योंकि Bleach के बाद हमारी स्किन जो होती है वो ड्राई पड़ जाती है, तो उसे हाइड्रेट रखना है हमें अगले ट्वेंटी फोर आवर्स तक फॉर बेटर रिजल्ट। तो अब मैं ये पॉन्ड्स का जो मॉइस्चराइज़र है मैं ये यूज़ करूँगी, ये टेन रुपीज़ का आता है।
तो अब इसे लगा के हम छोड़ देंगे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप जो एक्टिवेटर है ना, मैंने तीन चुटकी मिक्स किया था, आप सिर्फ दो चुटकी ही मिक्स करें। तो देखिए स्किन कितना ज़्यादा शाइन कर रही है, मेरे हाथ कितना ज़्यादा वाइट हो चुके हैं, ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट आप लोग देख सकते हैं।
तो गाइस मुझे ये, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा लगा है और मेरी स्किन कितना ज़्यादा ग्लो कर रही है, कितना ज़्यादा शाइन कर रही है, कोई भी मुझे रिग्रेट नहीं हुआ है इस इस प्रोडक्ट को परचेज करने के लिए। और आई थिंक सो मैं इसे आगे कंटिन्यूसली यूज़ करती रहूँगी।